Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। सो गाइस, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर कोई भी अपडेट होती है तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिलती है। सो गाइस, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। जैसा कि दोस्तों आज आठ मार्च है, रोज़ की दोस्तों कॉज लिस्ट आ रही है लेकिन ऑर्डर नहीं आ रहा। तो उसको लेकर दोस्तों कल भी मैंने आप लोगों को हिंट दे दिया था कि ऑर्डर के बारे में। आज फिर दोस्तों मैं आप लोगों को पूरा समझा दूंगा, because मैंने आप सभी को बोला था कि कल तक की कॉज लिस्ट का हम इंतज़ार करेंगे, उसके बाद मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि ऑर्डर कब तक आएगा, क्यों न क्यों लेट हो रहा है, उसका रीज़न क्या है। और सबसे मेन जो पॉइंट है दोस्तों वो हमारा, जैसा कि हम आपसे बोल रहे थे कल कि जो बीएड वाले या जो सो बी बीटीसी वाले या शिक्षा मित्र जो भी हैं, तीनों के तीनों दोस्तों मेरे लिए एक समान है। तो जिन्होंने मेहनत करके नंबर लाए थे, रात रात भर पढ़े थे, चौदह सब्जेक्टों को सिर्फ बीस से बाईस दिनों में उन्होंने कवर किया, उसके बाद अच्छे नंबर लेकर के आए। आज वो परेशान हो रहे हैं, मानसिक उत्पीड़न का शिकार हो रहे हैं। तो उनके लिए दोस्तों हम लोगों ने एक जो मुहिम शुरू करने की कोशिश की है, या फिर आप कह सकते हैं हम दोस्तों कुछ ऐसे संगठनों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं, ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर दोस्तों सरकार चाहे तो ऐसा कुछ जो अपनी कोई एप्लीकेशन दे करके रिज़ल्ट या आंसर की को जो है घोषित कर पाए, जिससे कि आपका जो कोर्ट की प्रक्रिया या फिर न्यायालय की जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ती रहेगी। बट जो दोस्तों पीछे से धांधली होने का रीज़न है, जो सबसे बड़ा सवाल है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर, जो बच्चे परेशान हो रहे हैं इस बात को सोच सोच के कि कहीं धांधली ना हो जाए, तो कोशिश की जाइए कुछ ऐसे संगठनों से मिलकर कि इस बात को आगे पहुँचाया जाए और जो रिज़ल्ट है कम से कम उसको जारी किया जाए, जिससे कि जिसके जितने नंबर हैं उसको उत, उतना हक से उसका पता चल जाए कि वो फेल हैं या पास हैं, या फिर वो आगे तैयारी करे या फिर वो इसका इंतज़ार करें। Because सबसे बड़ा जो सवाल है दोस्तों वो इस टाइम यही है कि कहीं ऐसा ना हो कि बैक डोर से धांधली हो जाए और उन मेहनती बच्चों के साथ गलत हो जाए जिन्हों जो लोग दोस्तों जॉब का इंतज़ार करें, जो लोग दोस्तों रात दिन पढ़े थे और इस मेहनत में उम्मीद में लगे हुए थे कि यार अब हमारी इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, अब हमें आगे कुछ और करने की ज़रूरत या फिर आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों इस बात को लेकर मैंने आप लोगों को कल भी बताया था। आज दोस्तों मैं आप लोगों को चीज़ें दिखाने वाला हूं, जिससे कि दोस्तों आप सभी को पता चलेगा कि हम आगे क्या करने वाले हैं, किस मैटर को लेकर आगे जाने की कोशिश करें। और इस मैटर को लेकर दोस्तों योगी आदित्यनाथ जी से भी मिलने की कोशिश की जाएगी as soon as possible. But उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को कॉज लिस्ट का कुछ मतलब कि झमेला समझा देना चाहता हूं। जैसा कि मैंने कल भी आप लोगों को बोला था कि कॉज लिस्ट जो है दोस्तों फ्रेश केसेस की या फिर सभी की कॉज लिस्ट तो आ रही है, लेकिन एडिशनल कॉज लिस्ट कल की आनी बाकी है। कल का मतलब कि आज के बारे में मैंने आप लोगों को कल बताया था। तो आज की दोस्तों एडिशनल कॉज लिस्ट आ चुकी है, सिर्फ उसके अंदर चार केस हैं, लेकिन अभी तक जो है ऑर्डर रिजर्व रखा गया है, उसको लेकर कोई भी उस पर अपडेट नहीं है। अगर कॉज लिस्ट की बात की जाए दोस्तों बारह तारीख तक की जो है कॉज लिस्ट आ चुकी है। ग्यारह तारीख को आप सभी को पता है सुनवाई होने वाली है लखनऊ खंडपीठ के अंदर बीएड को लेकर।
तो उस पर दोस्तों उस पर भी जस्टिस राजेश सिंह चौहान जी ही सुनेंगे। और अगर दोस्तों देखा जाए तो बारह तारीख को इलाहाबाद खंडपीठ के अंदर एक और रेट की सुनवाई है। कल चार सौ तीस जो मैंने आप लोगों को रेट दिखाई थी, रेट संख्या चार सौ तीस की दोस्तों कल बारह तारीख को सुनवाई है। तो कहने का मतलब है दोस्तों बारह तारीख तक की कॉज लिस्ट जो है अवेलेबल हो चुकी है, लेकिन अभी तक ऑर्डर नहीं आया है। अब ऑर्डर आ क्यों नहीं आया, इस बात को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को समझा देना चाहता हूँ ऑर्डर आखिर ना आने का रीज़न क्या है, क्योंकि आप सभी को पता है कि इलाहाबाद खंडपीठ में स्टे लगा हुआ उन्नीस तारीख तक का। अब उन्नीस तारीख तक का स्टे है तो कहीं ना कहीं जज साहब इस बात को संज्ञान में लेने की कोशिश करेंगे कि जो इलाहाबाद खंडपीठ है वो इस भर्ती प्रक्रिया पर आखिर चाहती क्या है, क्या इस भर्ती प्रक्रिया को मतलब कि उसका डिसीजन इलाहाबाद खंडपीठ का किस तरफ जाएगा, ओ बी सी की साइड जा रहा है या फिर सरकार के पक्ष में जा रहा है। तो उसके बाद अपना जो ऑर्डर है वो रिवील करने के लिए जस्टिस राजेश चौहान जी इस बात का वेट कर रहे हैं। I think मुझे ऐसा लग रहा है। और कल भी मैंने आप लोगों को बोला था, आज दोस्तों मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि अब जो ऑर्डर है दोस्तों उन्नीस मार्च दो हज़ार उन्नीस से पहले आने के कोई संभावना नहीं है। आप लोग बिल्कुल बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल भी दोस्तों डिमोटिवेट मत होइए। आप लोगों के लिए दोस्तों हम लोग हैं, हम काफ़ी ज़्यादा दोस्तों फील्ड पे जा कर के मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए। और साथ में दोस्तों आप लोगों को मैं एक बात और बता देना चाहता हूँ, चाहे कोई बी एड है, बी टी सी है, शिक्षा मित्र है, मेरे लिए सभी के सभी सेम है, सभी मेरे लिए एक समान है दोस्तों। मैं किसी के पक्ष में नहीं जाता, आप सभी को बताए। तो एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप सभी ने कल एक न्यूज़ थी जो मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये वाली न्यूज़ आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा, अगर जिसने नहीं देखा तो मैं बता देना चाहता हूँ। बासठ वर्ष की वर्ष तक की सेवा में शिक्षा मित्र होंगे ये दोस्तों योगी आदित्यनाथ जी ने कल कहा है। कल क्यों कहा है दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ। मुख्यमंत्री से मिले शिक्षा मित्र संगठन के नेता, जी हाँ दोस्तों, शिक्षा मित्रों के संगठन के नेता मिलने गए थे योगी आदित्यनाथ जी से। उस मैटर पर जाकर के संज्ञान लिया था तो उन्होंने सीधा बताया कि उनकी जो एज लिमिट होगी मैक्सिमम सिक्सटी टू ईयर्स तक वो जो है सेवानिवृत्त रहेंगे। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आम जो टीचर्स को, जो गवर्नमेंट टीचर्स को मानदेय दिया जाता है, उस शब्द को रोकते हुए उन्होंने कहा कि आपकी जो सैलरी है उसमें भी बढ़ोतरी की, की जाएगी। मतलब कि सब कुछ तैयार हो चुका है, बस उसको अंतिम रूप देने की तैयारियां हो रही हैं, ऐसा कल योगी आदित्यनाथ जी ने कहा। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ उसका भी एक पॉइंट है दोस्तों। जैसा कि मैंने आप लोगों को दोस्तों हर बार कहता हूं कि आप लोगों को कहीं ना कहीं अब प्रोटेस्ट की ज़रूरत है, because अगर धांधली से बचना है तो कहीं ना कहीं रिजल्ट आंसर की आना चाहिए। अब रिजल्ट आंसर की, की बात आती है तो आप कहते हैं सर स्टे तो उन्नीस मार्च तक का लगा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि हम लोग जाके कि धरना प्रदर्शन करना शुरू कर देंगे, नथिंग, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों कुछ संगठनों से मिलकर के इस बात को योगी आदित्यनाथ जी तक पहुँचाने की कोशिश की जाएगी, जिससे दोस्तों वो इस मैटर को लेकर कोई भी कोर्ट से अपील कर सकें, जिससे कि जो रिजल्ट और आंसर की में होने वाली धांधली से बचा जा सके। जैसा कि दोस्तों कल शिक्षा मित्र संगठन के जो नेता हैं वो मिलकर के आए हैं योगी आदित्यनाथ जी से। ऐसे ही दोस्तों बी एड बी टी से और शिक्षा मित्रों के कुछ संगठन के नेता दोस्तों जाने वाले हैं योगी आदित्यनाथ जी से मिलने। कब तक दोस्तों होगा, कब तक नहीं हो पाएगा, कोशिश पूरी की जा रही है, समय मिलेगा क्या होगा ये आप लोगों को आगे बताया जाएगा। लेकिन कोशिश है दोस्तों कि जल्दी से जल्दी रिजल्ट और आंसर की जो है जारी कराई जाए, अदरवाइज़ जो पेपर के अंदर धांधली है वो काफ़ी बड़े स्तर तक पहुँच जाएगी। अब दोस्तों अब अगर दोस्तों बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा के अंदर सरकार ने जो अपनी गलती को सुधारा है उस मैटर को जो मैंने पॉइंट लिखा है थंबनेल के अंदर उसको मैं डिस्क्राइब कर देना चाहता हूं। अब की बात यह राहत की खबर है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जिला आवंटन आपके गुणांक के अनुसार हुआ है, उनहत्तर हज़ार में जिला आवंटन में समस्या हो नहीं होगी। तो ये दोस्तों कहीं ना कहीं राहत है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए, because इस बार जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो पुनर्मूल्यांकन के अंदर पास हुए थे छात्र, उनका जो, जो दोस्तों जिला आवंटन है वो गुणांक के अनुसार हुआ है। तो ऐसे ही दोस्तों उनहत्तर हज़ार में भी करनी जाएगी सरकार, जिससे कि दोस्तों उनहत्तर हज़ार वाले जो शिक्षक भर्ती है उसमें छात्रों को भी सब परेशानी नहीं होगी। पिछली बार ये गलती हुई थी तो इसको कहीं ना कहीं सरकार ने सुधारा है। अब की बार ये राहत की खबर है कि जिला आवंटन में दोस्तों गलती गलती को सुधार लिया गया है। और अब आपको दोस्तों ये भी बताना चाहता हूँ अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जिला आवंटन के अपने गुणांक के अनुसार हुआ है, अर्थात स्टेट रैंक को ध्यान में रखते हुए आवंटित हुआ है। तो ये दोस्तों अपडेट है जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ में एक और मैं आप लोगों को बात बता दूँ, एक राहत की खबर यह भी है कि लगभग सोलह सौ शिक्षा मित्र दोस्तों पुनर्मूल्यांकन में सिलेक्ट हो गए हैं। तो सोलह सौ शिक्षा मित्रों का सिलेक्शन दोस्तों पुनर्मूल्यांकन के होने की वजह से सिलेक्ट हुए हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये उनहत्तर हज़ार में जो सोलह सौ का जो आंकड़ा है दोस्तों कहीं ना कहीं डिक्रीज़ हुआ है। जो सोलह सौ शिक्षा मित्र उनहत्तर हज़ार में आने वाले थे वो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के अंदर सिलेक्ट हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं इस बात की भी दोस्तों ये राहत की खबर है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर। दो चीज़ें दोस्तों, सरकार ने अपनी गलती को सुधारा है, इस बार गुणांक के अनुसार जिला आवंटन किया है, और दूसरी चीज़ सोलह सौ शिक्षा मित्रों का सिलेक्शन हुआ है पुनर्मूल्यांकन के जरिए, जिसकी वजह से उनहत्तर हज़ार में से ये संख्या थोड़ी सी डिक्रीज़ हो जाएगी। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि जज साहब अपना ऑर्डर कब तक सुनाएंगे। तो कब तक के लिए जो आप लोग दोस्तों परेशान हैं, मैं आप लोगों को सबसे कहना चाहता हूं जिन्होंने मेहनत की उनके साथ गलत नहीं होगा। कोशिश की जाएगी कुछ संगठनों को दोस्तों वहां तक पहुंचाने की, योगी आदित्यनाथ जी तक इस बात को संज्ञान में लाने की कोशिश की जाएगी कि कहीं ना कहीं छात्रों का जो हित प्रभावित हो रहा है उसको बिल्कुल ध्यान में रखा जाए। न्यायालय और सरकार जो छात्रों के साथ अनदेखी कर रही है वो बिल्कुल भी मानदेय नहीं होगी और ये बिल्कुल भी मानी नहीं जाएगी। साथ में दोस्तों कॉज लिस्ट के बारे में मैंने आप सभी को बता दिया है कि कॉज लिस्ट आ चुकी है, अभी तक कोई ऑर्डर उसमें नहीं आया है। अब ऑर्डर आने की जो संभावना है वो कहीं ना कहीं दोस्तों उन्नीस मार्च के बाद ही लग रही है। जैसा कि आप सभी को पता है, मुझे भी पहले डाउट था कि कहीं ना कहीं इस केस को उन्नीस मार्च तक खींच कर ले जाने की कोशिश की जा रही है, इसीलिए दोस्तों अभी तक ऑर्डर रिजर्व था, उम्मीद थी कि पहले आ जाएगा, लेकिन अब दोस्तों पूरा के पूरे श्योर हो सकते हैं कि ये जो ऑर्डर है दोस्तों वो उन्नीस मार्च तक ही पब्लिश किया जाएगा। अब ऑर्डर किसके पक्ष में जाएगा कहना दोस्तों गलत होगा, लेकिन कहीं ना कहीं अब रिजल्ट और आंसर की का जो दोस्तों धांधली होने वाली है उसको बचाने के लिए कुछ ना कुछ दोस्तों प्रोटेस्ट जो है करना पड़ेगा। अगर आप इस बात से सहमत है दोस्तों तो ज़रूर दोस्तों आप लोग कमेंट करके इसके बारे में कुछ बताएं। अगर आप में से ही कोई छात्र संगठन है या कोई संगठन का नेता है तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों हमसे। सो गाइज़ बाकी की अपडेट आप लोगों को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा की मिलती रहेंगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, because यहाँ पर जो भी होता है सिर्फ और सिर्फ छात्रों के हित के बारे में सोचकर ही किया जाता है। So I hope you understand guys. Till then guys, take care, tata, bye bye, thank you, thank you watching this video.